हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी का पाठ पाँच शब्दार्थ पढ़ेंगे। किसी भी भाषा को सही तरीके से बोलने के लिए शब्दों का उचित ज्ञान अति आवश्यक है। यानी कि अगर हम कोई सी भी भाषा बोल रहे हैं, जैसे कि हिंदी या फिर इंग्लिश तो उसे सही तरीके से बोलने के लिए हमें शब्दों के उचित ज्ञान का होना ज़रूरी है। शब्द ज्ञान के साथ साथ उनका अर्थ और सही स्थान पर प्रयोग का पता होना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अन्यथा इसके अभाव में कभी कभी अर्थ का अनर्थ हो जाता है। यानी शब्द ज्ञान तो ठीक है, हमें शब्दों के बारे में ज्ञान है, लेकिन शब्दों का अर्थ भी पता होना चाहिए और उस शब्द को हमें कहाँ प्रयोग करना है, वाक्य बोलते समय या लिखते समय हमें उस शब्द को कहाँ इस्तेमाल करना है, उसका पता होना भी हमारे लिए बहुत आवश्यक है। अन्यथा कभी कभी हम किसी शब्द को किसी दूसरी जगह रख देते हैं तो उसका अनर्थ हो जाता है, उसका कोई अर्थ नहीं निकलता। तो आज हम एक से लेकर बीस तक शब्दार्थ देखेंगे। रुचि यानी कि इंटरेस्ट, दिलचस्पी, किसी चीज़ में रुचि होना। शल्य चिकित्सा, जिसे कि हम ऑपरेशन या फिर सर्जरी कहते हैं, उसका मतलब होता है चीर फाड़ से चिकित्सा, किसी की बॉडी को चीर फाड़ करके उससे चिकित्सा की जाती है, ऑपरेशन या सर्जरी की जाती है, उसे शल्य चिकित्सा कहते हैं। शासक यानी कि रूलर, शासन करने वाला या फिर राजकाज करने वाला। आरंभ, बिगनिंग, किसी चीज़ की शुरुआत। पवित्र, प्योर यानी कि शुद्ध या फिर पावन। यात्रा, जर्नी यानी कि सफ़र। यातायात, ट्रैफिक, आना जाना। मौन, क्वाइट यानी कि चुप। क्षमतावान, केपेबल यानी कि समर्थ, यानी कि किसी भी काम को करने में समर्थ होना, किसी काम को कर सकना। भयंकर, डेंजरस यानी कि खतरनाक। भीड़, क्राउड यानी कि जन समूह, लोगों का समूह, लोगों का ग्रुप। भाग्य, डेस्टिनी, किस्मत। ज्ञानी, लर्नेड यानी कि विद्वान जिसे बहुत अधिक ज्ञान हो। स्मरण, रिकॉल, याद करना, किसी को याद करना, किसी को स्मरण करना। सुस्वाद, डिलीशियस, स्वादिष्ट। रक्षक, सेवियर यानी कि रखवाला, रक्षा करने वाला। छोटे टुकड़े, बिट्स, किसी भी वस्तु का एक छोटा भाग, किसी भी एक वस्तु का छोटा सा भाग, जैसे कि एक बड़ा सा पेपर है, उस पेपर के हमने टुकड़े कर दिए तो वो छोटा टुकड़ा हो जाता है। आकलन करना, एस्टिमेट यानी अनुमान लगाना, अंदाज़ा लगाना। व्यक्ति, पर्सन यानी कि आदमी।
अधिकतम मैक्सिमम यानी अधिक से अधिक, ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये एक से लेकर बीस तक के शब्दार्थ आपको पढ़ने हैं अपनी किताब में से और उन्हें याद भी करना है। हिंदी में भी याद होना चाहिए उसका अर्थ और उसका इंग्लिश वर्ड भी हमें याद होना चाहिए।